हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक scam के बारे में बताने वाला हूं जो मेरे दोस्त के साथ हो चुका है, जिसमें कि जो स्कैमर व्यक्ति था वो मेरे दोस्त के पास कॉल किया और उसे बोला कि मैं आपके अकाउंट में 20,000 रुपये भेज रहा हूं और आप उसमें से 10,000 रुपये रख लेना और 10,000 रुपये मैं आपको एक phone phe नंबर दे रहा हूं, उस पर आप ट्रांसफ़र कर देना। दोस्तों, इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या है और इस scam से आपको कैसे बचना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर आ जाता हूँ। होम स्क्रीन में आने के बाद मैं आपको स्क्रीनशॉट को दिखा देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वो स्क्रीनशॉट है जो मेरे दोस्त के पास आया था, जिसमें कि उसके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र किए गए थे और जो स्कैमर था वो डायरेक्ट उनसे बोल रहा था कि मैं आपको एक phone phe नंबर दे रहा हूँ जिसमें कि आप 10,000 रुपये ट्रांसफ़र कर देना, बाकी 10,000 रुपये आप रख लेना। दोस्तों, इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। एक दिन मेरे दोस्त के पास एक कॉल आया था जिसमें कि उससे बोला गया कि मैं आपके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र करवा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको एक phone phe नंबर देता हूँ जिसमें कि आप सिर्फ 10,000 रुपये ट्रांसफ़र कर देना और बाकी जो 10,000 रुपये बचा उसे आप रख लेना। जो कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो मेरे दोस्त के अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र किए गए हैं उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे है और यहाँ पे दोस्तों मैसेज भी आया है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और दोस्तों, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि क्या ये रियल में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र किया गया है या फेक मैसेज है। दोस्तों, जब उसके साथ ऐसा घटना घटा तो वो हमें बताया कि मेरे साथ ऐसा हुआ है। तो दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या था। दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो मैसेज आया है जिसमें कि 20,000 रुपये मेरे दोस्त के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। दोस्तों, ये जो मैसेज है ये बिल्कुल ही फेक मैसेज है, इसे एडिट किया गया है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और दोस्तों, जो बैंक की तरफ से मैसेज आता है, यदि किसी के भी अकाउंट में आप पैसे को ट्रांसफ़र करते हैं, चाहे वो 10,000 हो या 5 रुपये हो या 20 रुपये हो, जिसमें कि दोस्तों जो मैसेज आता है बैंक के तरफ से वो कोई नंबर से नहीं आता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और जो मेरे दोस्त के पास मैसेज आया था जिसमें कि 20,000 रुपये को ट्रांसफ़र किया गया था, वो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक नंबर से आया था। लेकिन जो बैंक का रियल मैसेज होता है जिसमें कि पैसे को क्रेडिट किया जाता है या डेबिट किया जाता है, उसमें कोई नंबर नहीं होता है, वो बैंक के तरफ से ऑफिशियल मैसेज भेजा जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। दोस्तों जब मैं ये स्क्रीनशॉट को देखा तो मैं उसे तुरंत बता दिया कि तुम्हारे साथ कोई scam कर रहा था। और दोस्तों स्कैमर का माइंडसेट क्या था वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों स्कैमर का माइंडसेट यही था कि वो किसी व्यक्ति के पास कॉल करता और कॉल करने के बाद सबसे पहले वो क्या करता कि किसी से बोलता अपने बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र करने के लिए, और उसके बैंक अकाउंट में जब पैसे ट्रांसफ़र होते थे, जब क्रेडिट होता था, तो उसके पास एक मैसेज आता था। और वो क्या करता था कि जो उसके पास बैंक के तरफ से क्रेडिट मैसेज आता था, जो पैसे ट्रांसफ़र हुए थे उसके बैंक अकाउंट में, उसी मैसेज को वो एडिट करता था। और एडिट करने के बाद जिस भी व्यक्ति के पास उसे भेजना होता था, उसे पता होता है कि या तो वो phone phe यूज करता होगा, इसीलिए phonepe का जो लास्ट में @YBL होता है उसे यहाँ पे लगा दिया जाता है और लगाने के बाद उसका जो नंबर होता है वो भी यहाँ पे लगा दिया जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और रेफरेंस नंबर को वो सेम रखता था। उसके बाद वो जिस व्यक्ति के पास कॉल करता था उसे ये मैसेज भेज देता था और मैसेज भेजने के बाद उसे बोलता था कि मैं आपके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र कर दिया हूँ और आप हमें 10,000 रुपये ट्रांसफ़र कर दीजिएगा, मैं आपको एक phone phe नंबर दे रहा हूँ। जिसमें कि दोस्तों जिस व्यक्ति से वो बात कर रहा था उसको भी ऐसा लगे कि यदि हमें कोई फ्री में 10,000 रुपये दे रहा है तो हमें क्या प्रॉब्लम है। और दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जो स्कैमर के बातों में आ करके और अपने ही बैंक अकाउंट से जो स्कैमर phone phe नंबर दिया था उसमें वो ट्रांसफ़र कर देते हैं। लेकिन जब वो बैलेंस को चेक करते हैं तो उनका जो अपना बैलेंस है वहाँ से मेन बैलेंस कटा हुआ रहता है और उनके बैंक अकाउंट में कोई भी क्रेडिट नहीं होता है, एक भी रुपये जमा नहीं होता है। उसके बाद जब वो स्कैमर के पास कॉल लगाते हैं तो कोई भी कॉल नहीं लगता है, उसके नंबर को ब्लॉक कर दिया जाता है। और जो स्कैमर जो phone phe नंबर दिया था वो phone phe नंबर किसी और का नहीं रहता है, वो स्कैमर का ही रहता है, जिसमें कि आप अपने बैंक अकाउंट से मेन बैलेंस को स्कैमर के phone phe नंबर पे आप ट्रांसफ़र किए थे और इसी तरह से आप ट्रैप हो जाते हैं। दोस्तों यदि कोई भी आपके पास ऐसा कॉल आए जिसमें कि आपसे बोले कि मैं आपके पास 20,000 रुपये ट्रांसफ़र कर रहा हूं, जिसमें आप हमें 10,000 रुपये एक phone phe नंबर दे रहा हूं, उसमें आप ट्रांसफ़र कर दीजिए, तो भाई ऐसे कॉल को आपको ब्लॉक कर देना है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे scam चल रहे हैं जिसके वजह से बहुत सारे लोग ट्रैप का शिकार हो रहे हैं और उनका जो पैसा है वो भी लॉस चला जा रहा है। दोस्तों स्कैमर का माइंडसेट यही था कि वो किसी के भी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करवाता और उसके पास वो फेक मैसेज को भेजता ताकि उस व्यक्ति को भी लगे कि हाँ मेरे बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र हुआ है, और विश्वास के लिए उसके पास ट्रांजैक्शन मैसेज भी भेज दिया जाता है और उस व्यक्ति को यकीन हो जाता है कि मेरे बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र हो चुका है और उसमें से हमें किसी और phone phe नंबर पे 10,000 रुपये ही तो ट्रांसफ़र करना है, बाकी 10,000 रुपये हमें सॉलिड बचेगा। लेकिन भाई आप वहाँ पे यदि मिस कर देते हैं तो आपके बैंक अकाउंट से 10,000 रुपये खाली हो जाएंगे और 10,000 रुपये आपसे वह स्कैमर लूट लेगा। और दोस्तों उसके पास यदि आप फिर से कॉल लगाते हैं स्कैमर के पास तो आपका कॉल नहीं लगता है, आपको ब्लॉक कर दिया जाता है। तो भाई आप ऐसे स्कैमर से बच के रहें। हो सकता है कि आपके पास भी ऐसे कॉल आ सकते हैं जिसमें कि आपको कुछ इस तरह का डिमांड किया जा सकता है जो मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ। तो आप ऐसे स्कैमर से बच के रहें और आप कभी भी किसी के बहकावे में ना आएँ। यदि कोई भी आपके पास मैसेज भेजता है जिसमें कि आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं या क्रेडिट किया जाता है, तो सबसे पहले आप बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक करें और इसे आपको कैसे बचना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों यदि कोई भी आपके पास कॉल करे और कॉल करके बोले कि मैं आपके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये या 30,000 रुपये ट्रांसफ़र करवा रहा हूँ, जिसमें से कि आप हमें 50% जो अमाउंट है वो मैं आपको एक phone phe नंबर दे रहा हूँ या बैंक अकाउंट नंबर दे रहा हूँ, उसमें आप ट्रांसफ़र करवा दीजिए। तो भाई वहाँ पे आपको समझ जाना चाहिए कि वो एक scam है जिसके थ्रू आपको लूटा जा सकता है और ऐसे कॉल या मैसेज से आपको दूर रहना है। दोस्तों आप खुद भी समझ सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति जिससे आपको कोई मतलब ना हो वो आपके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये कैसे ट्रांसफ़र कर सकता है और आपको 10,000 रुपये कैसे दे सकता है। तो भाई ये आपको ट्रैप करते हैं और यदि आप इनके ट्रैप में फंस जाते हैं तो आपसे 100% 10,000 रुपये, 20,000 रुपये या उससे ज़्यादा रुपये भी आपसे लूटे जा सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ऐसे कॉलों का रिप्लाई आप ना करें, उसे आप ब्लॉक कर दें और ऐसे मैसेज और ऐसे कॉल से बचे रहें। तो इस वीडियो में आपको बता दिया हूँ कि जो मेरे दोस्त के साथ scam हुआ था उसके पीछे का साइकोलॉजी क्या था। और दोस्तों वो मेरा जो दोस्त था वो किसी के भी अकाउंट में एक भी रुपये ट्रांसफ़र नहीं किया था। जैसे ही दोस्तों उसके पास मैसेज आया था और कॉल आया था, वो हमें दिखाया और देखने के बाद दोस्तों मैं उसको तुरंत बता दिया, ये जो मैसेज आया है जो तुम्हारे बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये क्रेडिट किया गया है, ये एक एडिट किया हुआ मैसेज है और ये एक फेक मैसेज है। क्योंकि बैंक अकाउंट की तरफ से यदि कोई भी मैसेज आता है तो वहाँ पे कोई भी नंबर नहीं होता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये जो मैसेज आया है ये नंबर से आया है, कोई बैंक के तरफ से नहीं आया है। क्योंकि बैंक के तरफ से जो मैसेज आता है वो यहाँ पे आपको नंबर देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं टेक्सिंग विथ, यहाँ पे जो उसका नंबर है वो दिया गया है। और दोस्तों ये नंबर से यदि आपके पास कभी भी कॉल आता है और आपसे बोला जाता है कि मैं आपके बैंक अकाउंट में 20,000 रुपये ट्रांसफ़र करवा रहा हूँ, जिसमें कि आप 10,000 रुपये को एक phone pay नंबर दे रहा हूँ, उस पर आप ट्रांसफ़र कर दीजिए, तो भाई आप ये नंबर से कॉल रिसीव मत कीजिएगा। ये नंबर से ही मेरे दोस्त के साथ scam हुआ था और scam होने से बच गया। तो भाई आपसे रिक्वेस्ट है कि इस नंबर से यदि आपके पास कॉल आता है तो आप कोई भी कॉल रिसीव ना करें। यदि आप कॉल रिसीव कर लेते हैं और आप इनके बातों में आ जाते हैं तो आप 100% फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके पास यदि कोई भी ऐसा कॉल आए और आपको लगे कि वो मेरे साथ scam कर सकता है, ये scam कर रहा है, तो आप उसके कॉल को तुरंत कट कर दें और उसका नंबर आप ब्लॉक कर सकते हैं। तो ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।